अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, मैं देखे रहे होंगे मज़े में nosheen multani चैनल पे वेलकम हो गया। जानी जान की टोटीज, छोटी छोटीज एंड पतली मोटी सुक्की गुन्नी सबको बहुत सारा प्यार। तो जी जनाब, वीडियो शुरू करने से पहले लाइक ठोक दें क्योंकि होता है फ्री में। अच्छा जी, <laughs> साजिद साहब ने कम्युनिटी लगाई थी और उसके बाद फिर वो एक्सप्लेनेशन के लिए उन्होंने आज फिर रिएक्शन भी दिया। और मुझे समझ नहीं आती, आप पहले तो ये काम करें ही ना, अगर आ, आपने पॉइंट रखना है आए रखें और अपनी बात क्लियरली रखें, या तो फिर आ, रखें ही ना, या फिर करें ही ना बात, क्योंकि आपकी आ, जो आ, मैं अब क्या कहूँ <laughs> आपको ड्राइवर बोला जाता है, आपको काम करने वाला बोला जाता है, ठीक है जी। और जो आपको कह रहे होते हैं कि वो आपके सपोर्टर भी हैं, तो जब काम वाले हैं आप, जब मुलाजिम हैं या आप ड्राइवर हैं, बजाय आप sitara के हस्बैंड की आ, जो है sitara की वजह से sitara के हस्बैंड की रिस्पेक्ट करने, लेकिन उसको इस अल्फाज से नवाजे जाएं, इस अल्फाज से बोला जाए, तो फिर ड्राइवर की बातें बुरी नहीं लगनी चाहिए या काम वाले की बातें बुरी नहीं लगनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है जी। जब आप एक बंदे को रिस्पेक्ट ही नहीं देते, बुरा कहते हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, वर्थ नहीं है, तो फिर उसकी बातों का <clears throat> बुरा काहे का, उसकी कम्युनिटी बुरी क्यों लगे। खैर मैंने ज़्यादा उस पर डिस्कस की ही नहीं थी, मैंने बड़ी कम्युनिटी तो बताई ही नहीं थी और मैंने इग्नोर किया था। मैंने कहा ये लोगों का आपस का मामला है, और हालांकि मैं मिर्च मसाला लेके मैं उसको ज़रा बड़े खूबसूरत तरीके से चटपटा बना के बता सकती थी, लेकिन नहीं, हाँ, मैंने एक रिस्पेक्ट वे फिर भी रखा। कहते हैं ना थोड़ी को थोड़ा करना, तो मैंने तो इसका इजहार ही नहीं किया। मेरी लाइफ में भी मेरे से मेरा ओपिनियन पूछा गया तो मैंने कहा था वो sitara जाने, साजिद जाने और वो सिस्टर जाने, मैंने इस बात पे मैंने अपना पॉइंट नहीं रखना, ये मेरा एक अंदाज़, अपना एक अंदाज़ है। तो खैर मैंने तो इग्नोर किया, लेकिन <clears throat> काफ़ी सारे लोगों ने कहा कि देखें जी आ, जो सिस्टर हैं जिनकी वजह से कम्युनिटी लगाई गई, उन्हीं की बहनें जो हैं, बेस्ट फ्रेंड जो हैं, वो साजिद साहब को या sitara को डिग्रेड करवाते हैं, हेटरों के मुंह में डालते हैं। जैसे कि वो उठ के आ गया, उसने आ, वीडियो बना डाली शाहरुख ने, और फिर हेटर भी हंस रहे थे और वाह वाह हल्ला शेरी लगी रही, और चार पाँच दिन मुसलसल sitara को ट्रोल किया गया। फिर एक वॉइस लीक की गई थी, उसमें भी उसको भी पकड़ के काफ़ी सारे लोगों ने जो है वीडियोस बनाई और इस तरह से हुल्लड़बाजी हुई और sitara को दोबारा से हेटर्स के मुंह में डाला गया। खैर लोगों को ये बातें छोटी लगती हैं, हमने बड़ी मुश्किल से ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब दे के लॉजिकल चीज़ें रख के इन लोगों के मुंह बंद किए थे। लेकिन कुछ जो है ताहिरा सिस्टर का भी कमाल है, उन्होंने भी काफ़ी हद तक जो है इन चीज़ों पे काबू पाया और साथ दिया।
ये हम कभी भी नहीं कहते कि इस बंदी के आने की वजह से कि सितारा को फ़ायदा नहीं हुआ। हम हमेशा अप्रिशिएट करते हैं और इस बात का हमें बाकायदा ताना दिया जाता है कि ये ऊपर ऊपर से करते हैं, तो ऊपर ऊपर से और दिल से या क्या बिछ जाएं, कितने बिछ जाएं भाई, करते हैं तो करते हैं, डरता डरता कोई नहीं है, सीधी सी बात है। रिस्पेक्ट करते हैं तो करते हैं, जो चीज़ अच्छी लगती है उस पर रिस्पेक्ट करते हैं और करते रहेंगे। ठीक है जी। मुझे तो लगता है <laughs> साजिद साहब की अच्छी खासी क्लास हुई है, क्योंकि जिनके लिए इन्होंने कम्युनिटी लगाई थी उन्होंने उनकी लाइफ में बड़ा अच्छा खासा बोला गया कि सितारा को इस बातों का पता नहीं होता। सितारा ने वार्निंग दी है और कहा है कि ये जो है इसकी लास्ट कम्युनिटी थी, इसकी लास्ट कम्युनिटी है। सितारा ने अच्छे खासे तरीके से साजिद को डांटा है कि तुमने ये कम्युनिटी क्यों लगाई और तुम्हें नहीं लगानी चाहिए थी। अच्छा, मुझे याद आया जिस दिन मेरी ट्रोलिंग हो रही थी उस दिन काफ़ी उसी साइड के लोग कह रहे थे अब सितारा आएगी, साजिद से वीडियो ये लोग बनवाएंगे, सितारा वीडियो और नौशीन जो है इन लोगों से वीडियो बनवाएगी या कम्युनिटी लगवाएगी। तो मैं छोटे दिल की नहीं हूँ, मैं माशाल्लाह तहम्मुल मिजाजी, सब्र और तरीके से काम करती हूँ। मैं ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व किसी को नहीं करती और शायद इसलिए ही मेरी रिस्पेक्ट है और शायद इसलिए ही कभी मेरे लिए इस तरह की कम्युनिटीज़ नहीं लगी और कभी मेरे लिए इस तरह से शायद उन्होंने सितारा ने या साजिद ने इस तरह से डिसरिस्पेक्ट नहीं की, क्योंकि वो रिस्पेक्ट करते हैं, उनकी बड़ी बड़ी मेहरबानी। तो खैर मैं कम ऐसी चीज़ों में पड़ती हूँ। मैंने ना उनसे राब्ता किया, ना मैंने उनको कहा कि आप लोग मेरी सपोर्ट में आएँ या ना आएँ। तो ये जो सोशल मीडिया है ना, यहाँ पे अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं। अगर ताहिरा सिस्टर यहाँ पे आई हैं, यहाँ पे अच्छे लोग भी मिलेंगे, बुरे लोग भी मिलेंगे। यहाँ पे जो है अच्छे लोग भी हैं सोशल मीडिया पे, बुरे लोग भी हैं। हमें दोनों तरह के लोगों को फेस करना होता है। तो हम ना दिल छोटा ना करें, हमें ये चीज़ें फेस करनी चाहिए। और आप ख़ास कर जिसके सपोर्ट में हैं या जिसको सपोर्ट करते हैं या जिनसे मोहब्बत है, सपोर्ट को छोड़ो यार, छोड़ो पर। ये मुझे ना लफ्ज़ ही बड़ा बहुत इरिटेट वाला लगता है, ये सपोर्ट सपोर्ट वाला मुझे बहुत इरिटेट वाला लगता है, ये बहुत बुरा लफ्ज़ लगता है, क्योंकि हर ऐरा गैरा नत्थू खैरा अब सपोर्टर सपोर्टर बोलना शुरू हो गया। तो इसलिए ना इस ये तौहीन है, सपोर्टर का नाम लिख के फिर सितारा की धज्जियाँ उड़ाना, उसके हस्बैंड की, उसके बच्चों पे बातें करना, तो ये बड़ी चीप हरकतें हैं, बड़ी गलत हरकतें हैं। खैर मेरे बारे में कहा गया था, बड़े धड़ल्ले से कहा गया था कि नौशीन जो है वीडियो बनवाएगी, अभी कम्युनिटी आएगी, अभी वीडियो आएगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह की और ना मैंने उनको फ़ोन किया, ना मैंने उनसे शिकायत की, ना मैंने ये बात का इजहार किया। जिन्होंने मेरी सपोर्ट में वीडियो बनाई उनका तो वैसे ही दिल से गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आ, जो है किसी की दुआ सलाम ख़राब हो, मैं तीलियाँ लगाऊं, मैं रोऊं, मैं छाती पीट पीट के जो है सदाएँ लगाऊं और कहूँ कि प्लीज़ आए मेरे लिए आप बोलें, कभी भी नहीं। जब लगेगा और जब होगा तो बोलेंगे। ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, यहाँ पे आपको हेट भी मिलेगा, प्यार भी मिलेगा और हमें यहाँ पे बड़ा दिल करके आना पड़ेगा। साजिद साहब कहते हैं प्लीज़ कोई भी हेटर्स को गालियाँ शालियाँ ना दे हमारी वजह से, आप जाके उनको गालियाँ ना दें हमारी तरफ से, मतलब हमें हमें आड़ में लेके दूसरों को गालियाँ ना दें या हमारी मोहब्बत में भी आप ना दें, छोड़े परे। रमज़ान शरीफ का महीना है, इनको इग्नोर मोड पे रखें, खुद ही चुप हो जाएंगे। अल्लाह पाक खुद हिसाब लेगा ऐसे लोगों से जो हम हमें ट्रोल करते हैं, हमें गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं। ठीक है जी। और रमज़ान में ऐसी ज़बान मत इस्तेमाल करें। साजिद ने कहा जब से कम्युनिटी लगाई है तो जिन सिस्टर के लिए कम्युनिटी लगाई थी उनको बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है। पता नहीं कौन ट्रोल कर रहा है, मैंने तो नहीं सुना भाई किसी ने ट्रोल किया हो। ज़्यादा से ज़्यादा किसी लोगों ने कहा कि यार सही कम्युनिटी लगी है, जो कि आज भी उनके अपने साजिद साहब के कमेंट सेक्शन में यही कहा जा रहा है कि आपने जो कम्युनिटी लगाई थी बिल्कुल ठीक लगाई थी। एक सिस्टर अच्छी हैं जो जिनका नाम ताहिरा सिस्टर है वो अच्छी हैं, बाकी जो हैं ये पब्लिक की बात है, ये पब्लिक कह रही है। बाकी जो लोग हैं वो आ, जो है sitara के लिए सही नहीं है, किसी के लिए भी वो सही नहीं है। इस तरह के कमेंट आ रहे हैं उनको, जो रेशो है ज़्यादातर वो यही है। कहना है कि भाई आ, जब से मैंने ये कम्युनिटी लगाई है तो उनको ट्रोल किया जा रहा है। I think hater की बात कर रहे होंगे, क्योंकि हेटर्स ही हर मुद्दे में घुसे रहते हैं और खुश होते हैं, वाई वाई बल्ले बल्ले इस तरह की बातें करते हैं। खैर वो तो करते ही रहते हैं क्योंकि उनका रोज़गार इन्हीं चीज़ों से चला हुआ है, उनका टॉपिक ही यही है और वो टॉपिक पे बात करें, लेकिन हम भी तो करते हैं ना, एक लिमिट में, एक दायरे में, एक तमीज़ के दायरे में रह के फिर बात करते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जनाब वो बहुत ज़्यादा पर्सनल जाके गालम गलोच दे के फिर उनका पेट भरता है, उनके पेट की आग भरती है, दूसरों को डिग्रेड करके नीचा दिखा के इतनी नफ़रत लाते कहाँ से हैं ये लोग, मैं तो खुद हैरान हूँ। अच्छा जी, यहाँ पे जो है उन्होंने साजिद साहब ने कहा कि प्लीज़ ताहिरा सिस्टर को ट्रोल मत किया जाए, उन्होंने अच्छा काम किया है, कराची में तो लोगों ने पैसे खाए थे। जी ये बात हमने बोली थी, हमने हर बार बोली है। ये अलग बात है कि उनको मैनिपुलेट करके बताया जाता है। उनको हम जितना भी अप्रिशिएट कर रहे हैं उन्होंने हमेशा हमें टोंट ही मारा है और कहा है कि मुझे ये लोग टोंट मारते हैं, मुझे अप्रिशिएट नहीं करते, ऊपर ऊपर से करते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, इस तरह से बात को ना वो गलत ले जाती हैं हमेशा, क्योंकि उन्हें गाइड ही ऐसा किया जाता है। तो खैर वो उनकी अपनी मर्ज़ी है, हर बंदे की अपनी मर्ज़ी है, हमें भी नहीं चाहिए तमगा इम्तियाज़। <laughs> हमें जो सही लग रहा होता है हम भी आ, मतलब अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। और वाकई जो हकीकत है वो हकीकत है। कराची में इनके काफ़ी पैसे भी लगे हैं, मसले मसाइल भी हुए हैं। अब सुनने में आ रहा है दस ग्यारह लोगों पे केस हुआ है और उन पर कार्रवाई भी की जा रही है। पहले जो केसेस हुए हैं वो तो इनके अपने कोई ज़ाती केसेस थे, किसी और औरतों ने करवाए थे, जो कि अच्छा किया उन्होंने भी, अच्छी कार्रवाई करवाई और अच्छे से जो है उन्होंने पैसे शैसे भी लगाए और उन लोगों की ज़बानें भी बंद करवाई गई हैं। ठीक है जी, उसमें एक केस में सितारा जी ने भी ये सुनने में आया था, पैसे डाले थे। तो चलें जी, बेस्ट ऑफ लक। और ये हकीकत है, कराची में इनका काम नहीं हुआ था, टाल मटोल होती थी, बातें शातें होती थी, लेकिन इस वाले केस में वाकई जब से ये ताहिरा सिस्टर आई हैं काफ़ी हद तक जो है आ, हमें अच्छा देखने को मिला है। आ, लोगों की ज़बानें बंद हुई, लोग कुछ हुए खामोश। लेकिन अभी इस टाइम क्या हो रहा है, इस टाइम ये हो रहा है कि इस टाइम ताहिरा जी की अपनी इज़्ज़त पे सवाल उठाए जा रहे हैं, उनकी अपने ऊपर बहुत ज़्यादा जो है क्या कहते हैं हेटरों के तोपों के रुख हो गए हैं, उनकी शादी को लेके, उनको लेके बहुत बुरा भला बोला जा रहा होता है और बड़ी गलीज़ तरीन गालियाँ दी जा रही होती हैं। तो मेरे ख्याल से इसके लिए भी काम किया जाना चाहिए जो ताहिरा सिस्टर के करेक्टर असैसिनेशन करते हैं और उनको बुरा भला बोलते हैं, ऐसे लोगों की भी ज़बानें बंद होनी चाहिए। लेकिन ये हम अप्रिशिएट करते हैं कि यार इनके आने से हाँ काफ़ी हद तक फ़र्क ज़रूर पड़ा है। खैर साजिद साहब ने कहा कि शर्म आनी चाहिए, सब लोग जो हैं पता नहीं क्यों इतना पीछे पड़े रहते हैं, क्यों इस तरह की बकवास करते हैं। आ, हेटर तो कभी भी नहीं सुधरेंगे, इनको बच्चे जो हैं इनके बच्चे होंगे, इनके रिश्तेदार होंगे, हमसाए होंगे, वो नहीं सोचते होंगे कि यार ये यूट्यूब पे बैठ के नंगी गंदी गालियाँ देते हैं, लोगों को बुरा भला बोलते हैं। वो तो इन लोगों से मिलते भी नहीं होंगे जो इस तरह से गलत ज़बान इस्तेमाल करते हैं, बुरा भला बोलते हैं। इन लोगों से कोई मिलना भी गवारा नहीं करता होगा। ठीक है जी। और बाकी कहा कि ये लोग सही नहीं है, जो मुंह में आ, जो है जो मुंह में आता है वही बक देते हैं, हम हेटर को इग्नोर कर देते हैं। अच्छे लोगों के कमेंट मैं देखता हूँ, अच्छे लोगों को देखता भी हूँ, बुरे लोगों से मैं दूर रहता हूँ। और आज भी कल भी और शुरू से भी जो भी सितारा को सपोर्ट कर रहे थे, और आज कल भी शुरू से भी, आज से लेके कल तक और शुरू से जो सितारा को सपोर्ट करते आए हैं वो सितारा को दिल से जान से सपोर्ट करते हैं। और इंडिया से भी काफ़ी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। मैंने ये कम्युनिटी जो है ये कम्युनिटी गालियाँ रोकने के लिए लगाई थी, मैंने ये कम्युनिटी गालियाँ रोक रोकने के लिए लगाई थी, लेकिन आपको पड़ गई, आपको पड़ गई और बड़ी कुत्ते वाली की है उन्होंने आपकी। अच्छा जी, बहुत सारे लोगों ने <laughs> आपने तो गालियाँ रोकने के लिए लगाई थी, उल्टा पड़ गई आपको, लेकिन आपने अपनी बीवी की डिफेंड में बनाई थी ये कम्युनिटी, आपने सितारा की सपोर्ट में जो है ये कम्युनिटी लगाई थी, जहाँ तक अंदाज़ा लगाया गया।
तो चलें ठीक है, खैर बड़ी इज़्ज़त अफजाई हुई आपकी भी। और ऐसे लोगों को रिज़्क में बरकत नहीं पड़ती। Sajid साहब ने कहा जो गालियाँ देते हैं, किसी को गालियाँ देने से अपने बच्चों को हराम खाना ना खिलाएं कि गालियाँ दे के व्यूज़ कमाएं और फिर अपने बच्चों को वो खाना खिलाएं। और हेटर्स तो हेटर्स के दिल में तो सितारा के लिए हसद कभी ख़त्म हो ही नहीं सकती। तो इस तरह से इन्होंने जो है रिएक्शन बनाया है। अच्छा है आप जो है <laughs> बना दिया है आपने, लेकिन कोई ट्रोलिंग नहीं हो रही थी। हाँ, हेटर्स तो रात दिन वैसे भी करते हैं, आपकी कम्युनिटी से पहले भी बाद में भी बहुत गंदा बोल रहे होते हैं, लेकिन आप अपनी बात पे स्टैंड नहीं करते। आप जो है कम्युनिटी लगाई, डिलीट की, आपके साथ ये चौथी पांचवी बार हो रहा है Sajid साहब, और आपकी जो है इस तरह फिर वैल्यू ख़त्म हो जाती है। ठीक है जी, अभी जो कहा जा रहा है, अभी ये कहा जा रहा है कि सितारा ने आपकी क्लास ली है, और सितारा की क्लास किसने ली है ये मुझे नहीं अंदाज़ा, लेकिन खैर <laughs> Sajid साहब ने आज एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन में जो है वीडियो बनाई है। ये इल्ज़ामात हालांकि मेरे पे लगाए जाते हैं कि नौशीन ऐसा करेगी, ऐसे वीडियो बनवाएगी हम पे, जब मेरे पे बात हो रही थी तो नहीं किया ऐसा मैंने, और ना मुझे ऐसी करने की ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह अपने अपनी बातों के मेयार से आपकी पहचान होती है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, इसके साथ ही अभी मुझे इजाज़त दें। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो है सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।